हेलो दोस्तों स्वागत है आप सबीका बिहारी मेडिया न्यूज चैनल पर इवर फिर सी आज की इस वीडियो में हम बिहार के टुडे ब्रेकिंग न्यूज पंदरा बड़ी ख़बरों के बारे में जानेंगे जिसमें हम आपको सबसे पहले बताएंगे देश भर में आज तीन घंटे और बिहार में सिर्फ एक घंटा रहेगा चक्का जान दिल्ली के तरज पर बिहार में खुलेगा मुहला किलिनिक फिर बड़ी ख़बर बताएंगे बिहार में पिएजडी योगदाधारी ही बनेंगे असिस्टेंट प्रोफेसर बैंक में भर्दी के लिए जारी हुआ एक्जाम केलेंडर बिहार में करवट लेगा मौसम कई हिस्सों में बारिस वो ओला गिरनी के आसार साथ बड़ी कबर बताएंगे सुधा के दूत समेत अन उत्पादों की किमत बड़ी बिहार बोर्ड इंटर परिछा के चोथे दिन एक सो विर्दाती निसकासी UPSC की परिछा में कोरोना की वज़ा से सामिल नहीं हो पाने वाले चात्रों को मिलेगा एक और मौका बिहार के चमपारन मेट को मिलेगी इंटरनेशनल पहचान जियाई टेगिंग की तैयारी चिराग ने सेम नितिस को लिखा पत्र रुपे सहताकान की सिबिया जाच कराने की मांग फिर बड़ी कवर बताएंगे राज के तीन सहरों में बनेंगे फाइव स्टार होटल जल्द लगवाए वहानों में फास्टेग नहीं तो 15 फरवरी से देना होगा दोगुना टेक्स राज में कक्छा नोवी के स्टिडेंट को रजिस्टेशन के लिए दूसरा मोका साथ ही बताएंगे राज में डेलेड एक्जाम की डेट बदली और फिर आपको बताएंगे बिहार में सरकारी प्राइवेट नोकरियों के बारे में नितिस सरकार का बड़ा फैसला तो हमेशा की तरह आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दिया और आप बिहार के किस जिले में रते हैं साथ हमें नीचे कमेंड बॉक्स में जरूर बता है और आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंड बॉक्स में जरूर पूछे आज की सबसे बड़ी खबर आज पुरे देश में तीन घंटे और बिहार में सिर्फ एक घंटा रहेगा चक्का जाम इंटर परिचात्रियों के लिए महागडबंदन ने लिया फैसला जिहां किसानों की मांग को पूरी करवाने के लिए अखिल भारतिया किसान संग्टन की ओर से छे फरवर यानि आज पुरे देश भर में तीन घंटे का चक्का जाम एलान किया गिया है बिहार में इसको राष्ट्य जनता दल, कॉंग्रेस और वाम दल समरतन कर रहा है लेकिन इंटर्मेडेट एक्जाम को देखते वे महागरवंदन के दलों ने बिहार में सिर्फ एक घंटा तक चक्का जाम करने का फैसला लिया है जिससे परिचातरियों और अविभावकों को कोई दिक्कत ना हो बिहार में दोपर दो बजे से तीन बजे तक चक्का जाम करने का निने लिया गया है हाला कि चक्का जाम के दोरान इमर्जंसी सेवा को बाधित नहीं किया जाएगा अगली बड़ी खबर बैंक में भरती के लिए जारी हुआ एक्जाम केलेंडर अगस्त से दिसंबर तक होगी परिक्षा जी हाँ आवीपियस ने 2021 का एक्जाम केलेंडर जारी कर दिया है सरकारी बैंक में कलर्क, पियो मेनेजमेंट ट्रेनी और स्पेसिलिस्ट ओफिसर के पदो पर नियुकती के लिए आवीपियस अगस्त से दिसंबर 2021 तक परिक्षाए आविजित करेगा आवीपियस ने कहा कि इन सभी परिक्षाओं के लिए आवेधन की प्रकिरिया ओल्लाइन होगी यहाँ टेंटेटिव केलेंडर है परिक्षात्रियों को तिति में बदलावी सम्मव है करेकिस में कब कौन सी ब्यांक की भरती परिक्षाए होनी है यह जानकारी आवेपियस ने वेफसाइट आवेपियस डॉट इन पर जारी कर दी है आपको बदा दे कि आवेपियस कलर की की प्रारंबिक परिक्षा 28 29 अगस्त 4 और 5 सितंबर को आयोजित होगी मुई की वा ओला गिरने के आसार जिहां बिहार में मौसम के बदलाओ की परिस्तितिया तैयार है सनिवार को राज के कई हिस्सों में गरज तड़क के साथ बारिस के आसार है कुछ जगों पर ओले गिर सकते हैं राइदानी पटना में भी आंसिक बादल चाहे रहेंगे और बुन्द पलाओ का असर चंपारन के इलाके में दिखने लगा है अगली 24 घंटे में या राजबर में विस्तार पाया जाएगा आंधी पानी और गरज तड़क की सिति रहेगी उत्तर पश्मी बिहार उत्तर मजद बिहार और उत्तर पूर्व बिहार में इसका असर जादा दिखेगा अगली बड़ी कबर सुधा समेत अन उत्तपादों की कीमत बढ़ी साथ परवरी से लागू होगी नई दरे कोदा के दही और टेटा फेक फ्लेवर्ड दूद आधी की किमत में विरिधी नहीं की गई है साथ ही पसुपालों को भी दी जाने वाली दर्म भी कंपेंड ने प्रती किलो एक रुपिय चतिस पैसे से दो रुपिय त्यालिस पैसे तक बढ़ा दी है बिहार बोर्ड इंटर इतिहास और अंग्रेजी की परिच्छा में सो निस्कासित बारा फरजी परिचात्री पकड़े गए बिहार बोर्ड इंटरमेडियट वार्सिक परिचा दो जर एकिस के चोते दिन दोनों पालियों मिला कर कदाचार के आरूप में सो परिचात्रियों को निस्कासित किया गया सबसे ज़्यादा नवादा जिले से 22 वा पटना जिले से 11 परिचात्री निकाले गए प्रदेश भर में 21 जिलों से 100 परिचात्रियों को विभिन परिचा केंद्रों से निस्कासित किया गया वह प्रदेश भर के 4 जिलों से 12 फरजी चात्र को भी पकड़ा गया इसके अलावा प्रदेश भर में 7 पूर्ण परिचा संपन होई ग्यात हो कि परिच्छा के चोथे दिन दो पालियों में परिच्छा लिग गई थी UPSC अभियर्थियों को बड़े रहत कोरोना की वज़ा से परिच्छा ना देने वाले चात्रों को मिलेगा अतरिक्त मौका जी हाँ संगल लोक सेवा आयोग यानी UPSC की परिच्छा में कोरोना की वज़ा से सामिल नहीं हो पाने वाले उन चात्रों को एक और मौका मिलेगा जिनका यह लास्ट अटेम्ट था सुप्रीम कोट में सुनवाई के दोरान केंदर सरकार ने इस पर सहमति दे दी है इससे पले एक परवरी को सुनवाई के दोरान केंदर सरकार ने सुप्रीम कोट से कहा था कि वहाँ UPSC परिचा 2020 में COVID-19 के कारण सामिल नहीं हो से के या ठीक से तयारे नहीं कर पाने वाले ऐसे अभियर्तियों को अतरिक्त मौका नहीं देगी सरकार ने कहा कि 2020 में अंतिम मौका गवाच चुके अभियर्तियों को अतरिक्त अवसर देना आयने के साथ भेदबा होगा लेकिन अब यहां मौका दे दिया गिया है बड़ी कबर बिहार के चमपारन मीट को मिलेगी इंटरनेशनल पहचान जी आइ टेगिंग की तयारियाँ बिहार के मधुवने पेंटिंग और माखाना की दुनिया में चोपहचान है वैसे ही पहचान आने वाले दिनों में चमपारन की मीट की होगी बिहार पसुविझ्यान विस्विदाले इसके परियास में जुटा हुआ है कुलपती डाक्टर रामिस्वर सिंग ने कहा कि जल्द ही बिहार की चमपारन मीट की जियाई टेगिंग विस्वी दाले द्वारा करा ले जाएगी पटना के कई रेश्टोरेंट मालिक मीट दुकांदार छातर वा सिक्षकों को मांस को बेहतर धंग से काटने स्वचता का ध्यान रखने और मांस निकालने के लिए स्वस्त पसो के चैन पर परकास डाला है चिराग ने सियम नितिस को लिखा पत्र रुपेश हैतका spaghetti की सिवियाज आच कराने की मांग रुपेश सिंग हैतकान का खुलासा भाले ही पटना पुलिस ने कर दिया हो लेकिन पटना पुलिस के दावे को ना तो परिवार मानने को तयार है और ना ही नितिस कुमार की विरोधी लजपी अधक्ष चिराग पासवान ने इस मामले को लेकर मुझमंतरे नितिस कुमार को एक पत्र लिखा है चिराग पासवान ने नितिस कुमार के सामने मांग रखी है कि वह रुपेश हैतकान की सिबिया जाच कराए नितिस कुमार को लिखे अपने पत्र में चिराग पासव से संतुष्ट नहीं है रुपेश के बड़े भाई वर्सों से जेड़ोए के नेता रहे हैं परिवार के सभी सदय से आपसे नियाई के उम्मीद करते हैं वे स्वर्गिया रुपेश से सिंग हट्तकार्ण की सिविया जाज कराना चाहते हैं बिहार के इन तीन सहरों में बनेंगे फाइव स्टार होटल अपरेल से सुरू होगा काम जी हां बिहार में फाइव स्टार होटल के निर्मान को मंजोरी मिल गई है परियाटन विभाग के मंत्री जिवेश कुमार ने बताया कि राज में तिन सवरों में जल्द ही फाइव स्टार होटल के निर्मान सुरू होने वाले हैं जानकारे के अनुसार पटना नालंदा बोधगया में बनने वाले इन होटल के निर्मान का काम अप्रेल महने से सुरू हो जाएगा पटना के बाकी पूर डिप परिसर और होटल पाटली पूतर असोक परिसर के लिए अगले एक सब्ता में टेंडर की प्रक्रिया सुरू हो जा जल्द लगाये वहानों में फास्टेक नहीं तो 15 फरवरी से देना होगा दोगोना टेक्स राष्टिय राजमार्ग संक्या 30 पर बाइपास इस्तित पटना बक्तियार पूर टोल पलाजा से हर दिन गुजरने वाले वहानों में फास्टेक काड लगाने की गती बहुत धिमी है एक जनवरी से अभी तक 50 परतिसात वाहनों में ही फास्टेक लगाये गए हैं लगबग 50 परतिसात वालों में फास्टेक काड ही नहीं है या जानकारी टोल पलाजा कंपनी के महा प्रवंदक ने दी उन्होंने बताए कि 15 फरवरी से टोल के सभी 12 लेन कैसले सो जाएंगे इ परवेश करने के वाल चालोक को दोगोना टोल टेक्स देना होगा इसके बाद ही वह पार कर पाएंगे अगली बड़ी ख़वर नौवी के स्टुडेंट को दूसरा मोका अगर आपका बच्चा भी नहीं करा पाया रजिस्ट्रेसन तो 6 से 12 फरवरी के बीच है मोका बिहार बिधाले परिचा समीति द्वारा वार्षिक मैदमिक परिचा 2022 में समयलित होने के लिए नौवी कक्षा में पढ़ रहे चात्रों को रहा दी गई है जिन चात्रों ने रजिस्ट्रेसन नहीं कराया है उनके लिए फिर मोका दिया गया है इस विशेस अवसर के तहत 6 से 12 जमा करने के लिए www.secondary.biharboardonline.com वेबसाइट पर जाना होगा जिन विदातियों का रेजिस्ट्रेसन पूर्व में किया जा चुका है लेकिन सुल्क अभी तक जमा नहीं हुआ है तो सम्मनित विदाले के प्रदान अधाबक द्वारा ऐसे विदातियों का बगाया सुल्क इस अवदी के दोरान ओनलाइन जमा किया जाएगा अगली बड़ी कबर बिहार बिदाले परिच्छा समीती ने डियलेट परिच्छा का परिच्छा को निरस्ट कर दिया है इसके लिए 17 से 21 मार्च तक का समय निधारित किया गया था बोर्ड का कहना है कि इसे विशेस कारण से इस्तगित किया जा रहा है अब यह परिच्छा नए से डियूल 6 से 10 अप्रेल के बीच होगी दिल्ली के तरज पर बिहार में खुलेंगे मुहला क्लिनिक पीपीडी मोड पर बनेंगे सारवजनिक सोचालाइज में निगम की ससक्त 27 समिती के 48 वी साधारन बैठक 10 फरवरी बуска बनेंगे मुहला क्लिनिक की तरह निगम चेतरों को भी इसे खूलने का निने लिया जाएगा इसके लिए प्रस्ताव लाया गया है जानकारों की अनुसार दिल्ली की तरज पर मोडल के रूप में प्रैमारी हेल्थ सिंडर की तरह मुहला क्लिनिक सुरूक करनी की तयारी में है इसमें लोगों को मुप्त में स्वास्त सेवाय वा दवाय मिलेगी इसे सरकारी एस्पतालों में छोटी समय साओ के लिए लोगों की भीड कम होगी महला क्लिनिक में बड़े भावन की जोरत नहीं है नए सरवजनिक सोचलाई का निर्मान पिपेडी मोड पर बनाने पर निर्न लिया जाएगा साथ ही चालो वित्य वर्स के बजट एस्टिमेट महला क्लिनिक खोलने सहीट आठ एजेंडों पर चर्चा होगी बिहार में सरकारी प्रावेट नोक्रियों के बारे में नितिस सरकार का बड़ा फैसला जी हाँ नोक्री की तलास कर रहे इवावों के ले नितिस सरकार ने एक बड़ा फैसला किया है स्रम संसादन विभाग ने बिहार के इवावों के रोजगार को ध्यान में रखते हुए मार्च में राज इस्तरिया पोटल सुरू करेगा जहां उन्हें रोजगार संबंदिस सभी जानकारिया हर दिन आसाले से मिल पाएगी इस पोटल पर बिहार के अलावा देश के अन्य राज्यों में सरकारी और नेजिस संस्तान से निकलने वाले नोक्रियों के बारे में जानकारी रहेगी या बिलकुल मुप्त होगी इवावों को इसके लिए NCS पोटल पर निवंदन कराना होगा जहां से उन्हें रोजगार स प्यजडी योगताधारी ही बनेगे असिस्टेंट प्रोफेसर अब नेट नहीं होगा जरूरी जी हां असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए अब नेट जियारप का महत्वा आने वाले दिनों में नहीं रह जाएगा एक जुलाई 2021 से असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए सिर्फ और सिर्फ पेजडी की डिग्री अनिवार करने की बात हो रही है पूर्व केंद्रिय सिख्चा मंत्री परकास जावेटकर के द्वारा बकायदा इसको लेकर विगापित जारी कर घोसना की गई थी अगर उक्त निडने को UGC इस वर्स अधिसुचित करती है तो 1 जुलाई 2021 के पुरानी विवस्ता समाप्त हो जाएगी हाला कि इस पर पूर्णा विचार कर कोई निडने केंद्रिय अमानव संसादन विकास मंत्राले वर UGC ले सकती है इदर सुप्रीम कोट ने कहा कि अब पिएजडी अर्था तकनिकी संसानों के असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए अनिवार है अर्थात अगर नेट या जे आरेप है तो भी पिएजडी होना जरूरी होगा अन्यता आवेदन ही नहीं कर पाएंगे आज के लिए आपका सवाल बताएं कि किसान आंदोलन को अब धकुल कितने दिन हो चुके है इसका जवाब आप में नीचे कमेंट बोक्स में चरूर बताएं और इसके साथ ही जो इस चैनल पे नए आए है चैनल को सब्सक्राब करके बगल वाले नोटिपिकेशन बेल को जरूर ओन कर ले ताकि रोजाना बिहार की ताजा अपडेट आपके मोगाल में मिलते रहेंगे थाइंक्यू टेक केर गुडबाई जय हिंद जय भारत वन दे मात्रम